हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम कैंडल वैक्स रीडिंग करने जा रहे हैं और एक टॉपिक मैंने लिया है जो कि आपका बहुत ही रिक्वेस्टेड टॉपिक है, ठीक है। बहुत दिन से मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप third party सिचुएशन पे एक रीडिंग करिए, ठीक है। तो आज मैं third party को लेके एक सिचुएशन पे लेकर एक रीडिंग आई हूँ, ठीक है। और मेरा आज का टॉपिक है आपके लिए और आप third party के लिए उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं फीलिंग्स, एनर्जी सब बताऊंगी third party को लेकर और आपको लेकर वो क्या सोचते हैं, ठीक है। Third party कोई भी हो सकता है। यहाँ पे मैं एक पर्सन को मान रही हूँ, ठीक है। आप दोनों के बीच में कोई पर्सन है, मदर या पेरेंट्स को मैं नहीं मानूंगी third party, यहाँ पे एक पर्सन के रूप में मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। तो जो भी third party सिचुएशन में है वो रीडिंग देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी आप देख सकते हैं रीडिंग, तो डेफिनेटली आपके लिए वेलकम है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मेरा नंबर मिलेगा, और कोई आपको नंबर दे रहा है तो वो फ्रॉड है या फिर गलत नंबर दे रहा है, ठीक है। मेरे नाम से कोई आपको नंबर भेज रहा है तो भी गलत है, ठीक है। तो स्कैमर से बचिए, ठीक है। मेरा नंबर जो है आपको सिर्फ डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पे मुझे मैसेज कीजिए, सारी जानकारी मिल जाएगी। और बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, इंडिया से बाहर है तो भी बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, मनी ट्रांजेक्शन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए, ये थी छोटी सी जानकारी। अब आपकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप थोड़ा सा मेडिटेट कर लीजिए, जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ, पहले सबसे पहले अपने इष्ट देव को, उसके बाद अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए। ऑल राइट गाइस, चलिए आज हम कर रहे हैं third party सिचुएशन को लेकर रीडिंग, ठीक है। आपके बारे में वो क्या सोचते हैं, एनर्जीज़ क्या हैं, उनके बारे में क्या सोचते हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। एक्चुअली मेरे जो रीडिंग का जो टॉपिक जो मैंने लिया है वो यही है कि आपके और third party के बीच में के लिए उनकी क्या सोच है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट गाइस, सबसे पहले स्टार साइन बताऊंगी मैं, ठीक है। पाइसिस को ही लग रहा है, कैंसर को ही लग रहा है, कैंसर हैं आप लोग, ठीक है। Sagittarius, Aquarius, Taurus, Aries, Virgo, actually बहुत सारे साइन हैं। <laughs> लिब्रा भी कोई लग रहा है मुझे, ठीक है। जेमिनी, स्कॉर्पियो, बहुत सारे साइन, ठीक है। आज हिंदी में नहीं बताऊंगी क्योंकि बहुत लंबी रीडिंग होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं ये मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, लेकिन ये आपके और उनके बीच कभी डिसाइड नहीं कर पाए, ठीक है। यहाँ पे ऐसी चीज़ें लग रही है कि मुझे आपके और उनके बीच बैलेंस बनाने की कोशिश करते हैं, पर ये डिसाइड नहीं कर पा रहे कि इनको चुनना है आपको या फिर उनको चुनना है, ठीक है। इस बारे में ये बहुत डिसीजन लेने में बिल्कुल नहीं ले पा रहे, मतलब मैं कहूँगी ये, ठीक है।
आपके प्रति पहले आपके लिए देख लेते हैं कि आपके प्रति एनर्जी क्या है, ठीक है? फिर मैं उनकी एनर्जी बताऊंगी, ठीक है? सबसे पहले आपको एक बहुत रेस्पेक्टेबल, बहुत इंडिपेंडेंट, बहुत इंटेलिजेंट पर्सन मानते हैं और कहीं ना कहीं आपका रहने सहने का ढंग, आपका आपका जो आप वेयर करते हो, आप जिस तरह से बिहेव करते हो, ये सब चीज़ें उनको बहुत एडमायर करती है, ठीक है? इनको एक्चुअली हमेशा से आपके जैसा ही कोई इंसान चाहिए था ज़िंदगी में जो इनकी लाइफ को थोड़ा सा सेटल करके चलता, ठीक है? इनकी लाइफ चल तो रही है लेकिन डगमगा रही है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है? इनको बहुत बार ऐसा लगता है कि जीवन में कुछ चीज़ें चेंज होनी चाहिए थी तो जीवन कुछ और ही होता, ठीक है? ये किस वे से सोचते हैं, ये बहुत सारी बातों को लेकर सोचते हैं, ठीक है? ये जब आपको देखते हैं, आपके आपके जो एक्ट हैं उनको देखते हैं, आपकी जो बिहेवियर है, आपका नेचर है, आपका बोलने चालने का ढंग, आपका ड्रेसिंग सेंस जो है, इनसे सबसे इनको ये लगता है कि अगर आप इनकी लाइफ में होते तो डेफिनेटली कुछ अलग होता, ठीक है? जो लाइफ ये जी रहे हैं उनके उससे कुछ अलग होता है, ठीक है? आपके बारे में और क्या सोचते हैं, तो एनर्जी ये है कि आप हमेशा इनको मतलब आपको ही चूज़ करना चाहते हैं, लेकिन सर्कमस्टांस ऐसे हैं कि ये आपको चाहकर भी कुछ ऐसे सर्कमस्टांस हैं जिसके कारण आपको चूज़ नहीं कर पा रहे, ठीक है? क्योंकि ऑलरेडी इन्होंने किसी पहले किसी और को चूज़ कर लिया आपसे पहले, ठीक है? और आप ऑलरेडी इनके नहीं हो, आप भी किसी के हो, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है? ये आपकी केयर करना चाहते हैं, आपके रिलेशनशिप में इनको बहुत ऐसा लगता है कि आपको मतलब बताया जाए कि असली प्यार क्या होता है, ये किस तरह से आ, आप होते हैं इनकी ज़िंदगी में तो ये क्या मतलब किस तरह से आप आपको एडमायर करते, आपके प्रति जो डिज़ायर्स उसको पूरा करते। बहुत सारी बातें इन्होंने आपको कही भी होगी, ठीक है? बहुत सारी बातें ऐसी लग रही है मुझे कि ये जो आपसे ही करते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है? ऐसी जो मन की बात जो ये किसी से शेयर नहीं करते वो आपसे करते हैं, ठीक है? यहाँ पे ऐसा भी लग रहा है कि ये कई बार लगता है कि इनको ये रिलेशनशिप वर्कआउट नहीं होगा, बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं, लेकिन फिर भी ये अपनी उम्मीद नहीं छोड़ते कि कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा, ये अपना फर्स्ट कदम आपके लिए हमेशा बढ़ाते रहेंगे, ठीक है? ये कभी भी आपके लिए गिव अप नहीं करेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। देखिए लिटरली कहूँ तो एक स्टेप वाली जो होती है ना हमारे फुट स्टेप, उस तरह की आकृति मुझे दिखाई दे रही है। तो ये हमेशा आपके लिए आगे बढ़ने के लिए आपके रिलेशनशिप में प्रोग्रेस चाहते हैं। तो इनकी एनर्जी ऐसी है कि ये चाहे ना चाहे आपको बहुत एक तो पसंद करते हैं। आप देखिए जैसे भी हैं, देखिए मैं यहाँ पे बहुत खूबसूरती की बात नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे जैसे भी हैं आपको बहुत एडमायर करते हैं। आप में कुछ क्वालिटीज़ ऐसी हैं जो कि हमेशा से इन्होंने अपने परफेक्ट पार्टनर के रूप में देखी है, ठीक है, या मतलब सोची थी पहले कभी, ठीक है, लेकिन काफ़ी मैच्योर आपके इंसान लग रहे हैं और इनको ये लगता है कि आप इनकी ज़िंदगी में होते तो इनको किसी और की ज़रूरत ही नहीं थी, मतलब, ठीक है। आप इनकी बहुत केयर करते हो, अभी भी केयर करते हो, जबकि आप इनके कुछ नहीं हो, ठीक है। और इनको लगता है कि आप जैसे बहुत गहरा नाता है आपका, ठीक है। ये सोच के भी आपके बारे में दूर जाने की नहीं सोच पाते, ठीक है। चाहते हैं कि कई बार कि आपको छोड़ के आ, चलो सब कुछ ठीक कर लिया जाए, वापस पैचअप कर लिया जाए, लेकिन ये वाकई में ऐसा नहीं कर पाते क्योंकि आप फर्स्ट और लास्ट हो इनकी ज़िंदगी में, ठीक है। अब ना तो कोई आएगा और ना कोई था पहले भी, ठीक है। जो पहले जो चल रहा है वही ठीक है, लेकिन आप जब से ज़िंदगी में आए हो इनको कुछ बदलाव से नज़र आए अपने आप में, ठीक है। और इनको लगने लगा कि यस ज़िंदगी में अगर आप होते तो कितना चेंजेस आते, ठीक है।
चलिए मैं उनकी एनर्जी बताती हूँ, मैं दोनों की बारी बारी से बताऊँगी, ओके। तो उनके लिए मैं बताऊँगी कि ये डेफिनेटली वहाँ भी एक्टिव है, ऐसा नहीं है कि उनके लिए कोई एक्शन नहीं लेना चाहते, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल कट ऑफ कर दिया है। यहाँ पे जो भी third party है, मुझे लगता है वाइफ है या कोई हस्बैंड है किसी के, ठीक है, तो उनके लिए भी ये डेडिकेटेड हैं बिल्कुल। लेकिन यहाँ कहीं ना कहीं इनको ऐसा लगता है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ आ, कमी है, मतलब कुछ कमी है जो कि इंसान में होनी चाहिए थी, या फिर पर्सनल जैसे कहते हैं ना कि विचार नहीं मिलते, पर्सनल चीज़ें नहीं मिलती, ठीक है, इस तरह से। यानी कि इनको हमेशा से ऐसा लगता है third party के लिए, third party के लिए सिचुएशन में बता रही हूँ मैं, third party के लिए फीलिंग्स बता रही हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा अलग अलग रखिएगा चीज़ों को, मैं कंटिन्यू बोलूँगी। तो यहाँ पे third party के लिए एनर्जीज़ क्या है इनकी, डेफिनेटली आपके जो पार्टनर है third party के लिए एक्टिव हैं, ऐसा नहीं कि इनको बिल्कुल कट ऑफ किया है, लेकिन इमोशनली कहीं ना कहीं इनको ये लगता है कि मेरे जीवन में कुछ ना कुछ कमी है, अगर ये नहीं होती कुछ और होता है तो शायद शायद ज़िंदगी बदल जाती, ठीक है। और ये कोई सच बताना चाहते हैं, इन दिनों क्या एनर्जी है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कोई सच्ची बात बताना चाहते हैं उनको, ठीक है। और कई लोगों ने तो कह भी दिया होगा, ठीक है, ये बहुत सच बोलना चाहते हैं, उनसे कुछ छुपाना नहीं चाहते, लेकिन एनर्जी ये है कि ये कहीं ना कहीं उनको हर्ट भी नहीं करना चाहते, ठीक है। ये एक्चुअली उनकी बातों से बिल्कुल या नेचर से बिल्कुल वाकिफ़ हैं, और ये कई बार जो third party है इनको लेकर बहुत सी बातें करती है और बहुत सारी चीज़ों से मतलब लोगों से भी, लोग अक्सर इनके कान भरा करते हैं, ठीक है। मुझे पता नहीं क्यों कौन है इनके आसपास, लेकिन इनकी third party के कोई ना कोई कान भरता है, मुझे ऐसा लगता है। और देखिए मुझे बहुत से लोगों का लगता है कि कोई ब्लैक मैजिक भी है, ठीक है। ये ब्लैक मैजिक हो सकता है कि इनको नहीं मालूम, आपको नहीं मालूम, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि इन पे कोई ना कोई, जैसे कहते हैं ना कि किसी को शक है, शक के चलते बहुत बहुत मतलब रूडली बिहेवियर करना, इनसे डिटैच रहना, इमोशनली इनको थोड़ा सा कटे कटे से रहना, तो ये डेफिनेटली कहीं ना कहीं शकी मिजाज के हैं। और डेफिनेटली जो शक है वो आ, इनको लगता है कि यस बिल्कुल सही है, ठीक है, क्योंकि आपकी जो third party से जो इनके रिलेशनशिप है वो इनको वर्कआउट होते हुए नज़र नहीं आ रहे। Third party इनसे बिल्कुल मायूस है, निराश है, और इनको लगता है कि यहाँ पे कुछ नहीं होना, ठीक, जीवन जीना है, ठीक है, बस इतना ही इनको लगता है। और आपके पार्टनर ऐसी एनर्जी में है कि वो कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप को वर्कआउट करना चाहते हैं, ठीक है, चाहे जो भी सिचुएशन है वो जिम्मेदारी ली है तो उसको निभाना है, इस तरह के जिम्मेदार इंसान आपके लग रहे हैं, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं जहाँ पे दिल और प्यार की बात आती है वो आपको भूल नहीं पाते, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या फीलिंग्स हैं third party को लेके, फिर मैं आपकी भी फीलिंग्स बताऊँगी, ठीक है। पहले third party के प्रति फीलिंग्स ये हैं कि इनका जो बिहेवियर है उनके साथ बहुत कोल्ड रहता है, ठीक है, मतलब ये कुछ भी बताना नहीं चाहते, उनको पसंद नहीं करते, इवन उनकी टचिंग भी अच्छी नहीं लगती इनको। डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि ये कोई भी बात उनसे शेयर करने के लिए नहीं है राजी, ठीक है। ये इनको लगता ही नहीं कि वहाँ पे कुछ भी बताऊँगा तो कुछ भी, या बताऊँगी तो कुछ भी वर्कआउट होगा, तो ये अपने मन में ही रखते हैं, ठीक है, अपनी चीज़ों को अपने मन में रखते हैं और कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि ये ज़िंदगी तो ऐसे ही चलेगी, ठीक है। यहाँ पे उनके प्रति फीलिंग्स ये है कि कभी भी ये एक्सप्रेसिव नहीं होते, दिल में कहीं ना कहीं प्यार था जो कि अब डेफिनेटली दफन हो चुका है, ठीक है, मैं यहाँ पे ये कहूँगी। और ये अब नई शुरुआत करना भी चाहते हैं तो नहीं हो सकती, ठीक है, क्योंकि वहाँ से इनको हमेशा रिजेक्शन फील होता है, ठीक है। कोई भी अगर ये शुरुआत करने जाए तो third party बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन और बहुत ज़्यादा डिमांडिंग मुझे यहाँ पे लग रही है, ठीक है।
और ये कहीं ना कहीं उस मैनिपुलेशन से और डिमांडिंग से मतलब उनको ये फील होने लगा है कि पहले शायद ये वर्कआउट करना चाहते थे इस रिलेशनशिप को, लेकिन अब आपके पार्टनर को ये फील होने लगा है कि वहाँ पे जो जितना भी करो वो कम है, ठीक है, और जितना भी समझाना चाहो कम है, ठीक है। ये उनकी ऐसा नहीं है कि इज्जत नहीं करते, बिल्कुल इनकी एक्शन एक्ट मतलब एक्टिव रहते हैं वहाँ पे भी, लेकिन इनको जब रिजेक्शन फील होता है तो ये अपनी एनर्जी को वापस ले लेते हैं, ठीक है। कोल्ड बिहेवियर इसीलिए होता है, ना तो ये अपनी करियर साइड से कुछ बताते हैं, ना कोई इंपॉर्टेंट बात है तो बताते हैं, और एक्चुअली दोनों में ये है कि सिर्फ काम की बात होती है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। ये शुरुआत ज़रूर करना चाहते हैं, लेकिन इनको हमेशा यही लगता है कि कहीं ना कहीं ये शुरुआत सिर्फ बेमानी है, एक तरफा है, ठीक है। इस तरह से मुझे यहाँ पे फील होता है। इनके प्रति इंटेंशन कहें third party को लेके तो मुझे ऐसा लगता है कि ये ये डेफिनेटली कोई नई शुरुआत या छोटा सा कोई ऑफ़र लेके वापस से इनके साथ पैचअप करना चाहते हैं जब भी ऐसी सिचुएशन होती है, लेकिन third party कोई ना कोई ईगोइस्टिक या अपने में रहने वाले और डेफिनेटली कुछ अपने तौर तरीक़ों से काम करते हैं। और मुझे ये भी लग रहा है कि कई लोग यहाँ पे, बहुत से लोग, मतलब <laughs> कई हंड्रेड परसेंट नहीं कहूँगी, ये देखिए पॉसिबिलिटीज़ होती हैं और डेफिनेटली ये जो मैसेजेस हैं सबसे रेजोनेट नहीं करेंगे, ठीक है। तो मैं मैं यहाँ पे ये बताना चाहती हूँ, कई लोगों का कोई जैसे कोई ब्लैक मैजिक कर रहा है, कोई इस तरह की भी एनर्जी है, तो कहीं ना कहीं इनको शक भी होता है आपके पार्टनर को कि कुछ ना कुछ मुझ पर किसी ने कुछ करवाया, ठीक है। तो ऐसे में ये डेफिनेटली ऐसा लगता है इनको कि आ, यहाँ पे चीज़ें वर्कआउट नहीं होगी। इवन ये फिर भी रिलेशनशिप में या तो बच्चे हैं या फिर कोई भी और सर्कमस्टांस है, परिवार वाले हैं, ठीक है, उनकी वजह से ये निभा के चलने वालों में से हैं, ठीक है। ये मतलब बहुत सी चीज़ों को इग्नोर करते हैं, कई बार इनको ये, ये फील होता है कि यस कुछ ना कुछ कहा जाए, लेकिन ये कह के भी कुछ नहीं कह पा, कह पाते और डेफिनेटली इनको रिजेक्शन सा फील होता है कि जहाँ पे ये चाहते हैं कि इनकी बातों को गौर किया जाए, वहाँ पे कोई गौर नहीं किया जाता और डेफिनेटली इनको रिजेक्शन फील होता है। डेफिनेटली ये हार्ट ब्रेक है कहीं ना कहीं उधर से, और ये आपसे भी मतलब ऐसा लगता है कि इनको वहाँ पे third party को लेके कि बहुत कुछ मतलब जैसे कोई एक्शन तो लेते हैं लेकिन एक्शन का कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा और डेफिनेटली वैसा ही होता है, ठीक है। तो इनको ये नेचर और इनका ये जो नेचर है बहुत समझ में आ चुका है। अब ये और ज़्यादा टेंशन नहीं लेते, जैसी ज़िंदगी है इनको ये फील होने लगा है एक्चुअली। यहाँ पे मैं अगर लिटरली कहूँ तो इनको ये फील होने लगा है एक्चुअली इन दिनों कि यस ये ये ज़िंदगी ऐसे ही चलेगी, ठीक है। इसमें कोई भी अब अगर मैं करना भी चाहूँ तो कुछ भी नहीं कर सकता, अब नई शुरुआत करना चाहता हूँ तो भी नहीं कर सकता, ठीक है। इनको ऐसा फील होता है। अब ये सिर्फ सबके लिए डिफ़र करेगी चीज़ें, लेकिन इनको फील होने लगा है जैसे ज़िंदगी चल रही है वैसी चलेगी, इसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे जब भी मैं एक नई शुरुआत करना चाहता हूँ रिजेक्शन फील होता है या फिर इन पर शक किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह का मुझे यहाँ माहौल लग रहा है third party को लेकर। आपको लेकर क्या क्या फीलिंग्स है इनकी? देखिए मुझे सबसे बड़ी बात तो ये लग रही है आपको एक बहुत इंट्यूटिव पर्सन समझते हैं और मुझे ये फील हो रहा है, एक मिनट मैं इसको रखने की कोशिश करती हूँ।
ओ चलिए कोई नहीं, आज थोड़ा सा इसको कंप्लीट ही कर लेते हैं। वेट अ मिनट, दोबारा से जला लेते हैं। ऑल राइट, अब ऐसा मत सोचिएगा कि ये तो बंद हो गई, आप कैसे रीडिंग करेंगे, नहीं गाइस, कई बार होता है ऐसा, ठीक है। थोड़ा सा अपने दिमाग को फ्री रखिए, ठीक है, इतना ज़्यादा मत सोचिए। चलिए, तो नेक्स्ट मैं बताने वाली थी कि आपके लिए फीलिंग्स क्या है। तो सबसे पहले मुझे ये लग रहा है कि आपके लिए फीलिंग्स ये है कि ये कभी भी अपनी चीज़ों को आपसे, मतलब जैसे कि आ, कहते हैं ना कि मैं डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा, आपसे चीज़ें बताते नहीं हैं, इनकी पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है ये बहुत छुपाते हैं। और कई बार ये आपको जैसे कोई आ, बताते भी तो बहुत थोड़ा सा बताते हैं। मुझे लगता है कि आप इनके लिए सीक्रेट हो एक और सीक्रेट ही रहोगे। इनको लगता है कि जो आपसे जो रिलेशनशिप है उसको सीक्रेट ही रखें। ये आपके साथ दोस्ती चाहते हैं डेफिनेटली और इस दोस्ती को आगे तक ले जाना चाहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इन दिनों ये बहुत बहुत आपको याद कर रहे हैं और इनको लग रहा है कि कोई ना कोई चीज़ इनसे गलती हुई है अपनी लाइफ को लेके, नहीं तो आप इनकी ज़िंदगी में होते तो काफ़ी कुछ अच्छा होता है। इनकी इंटेंशन देखूँ तो मैं आपके प्रति, देखिए मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत चीज़ों को कंट्रोल करते हैं, अपने आप को कंट्रोल करते हैं आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आपको प्रोटेक्ट भी करते हैं। वो कुछ बातों में मुझे ऐसा भी लगता है कि आपको बहुत बार कह भी चुके हैं कि यस, ये आपके लिए अगर कभी एक्शन नहीं लेते या अगर कोई मैसेज कॉल नहीं आता तो इसीलिए नहीं आता क्योंकि यहाँ पे आपको प्रोटेक्ट करके चलने वालों में से है ये। डेफिनेटली आपको बहुत केयरिंग, मतलब जैसे एनर्जी मैंने देखी थी, बहुत केयरिंग आपके लिए और बहुत कुछ कर जाना चाहते हैं, ठीक है। ये मतलब जैसे सिर्फ एक चीज़ जो कमिटमेंट वाली चीज़ है वो नहीं दे सकते, बाकी और सब करने के लिए आपके तैयार हैं। एक होता है ना जो दोस्त जो जीवन भर जब भी याद करोगे आपके लिए हाजिर रहेगा, ठीक है, उस तरह की एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। तो इनकी इंटेंशंस ये है कि इनसे जो गलतियाँ हुई है उसको ये सुधार नहीं सकते, लेकिन ये आपसे अपनी कोई विश ज़रूर पूरी करना चाहते हैं, ठीक है। इनको आपको बताया भी होगा इन्होंने कि कई बार कि यस ये चीज़ें आपके साथ वर्कआउट करेंगे, लेकिन किस तरह से करेंगे उसके लिए प्लानिंग चाहिए, ठीक है। इनके एक्शन क्या होने वाले हैं नेक्स्ट फ्यू डेज़ में आपके लिए और आप third party के लिए, वो मैं बताने जा रही हूँ, ठीक है। देखिए सबसे पहले मुझे ये लग रहा है कि आपके लिए क्या होगा। एक तो देखिए इन्होंने आपके साथ जो रिश्ता है उसको डेस्टाइन माना है, ठीक है। कहीं ना कहीं ये भगवान के द्वारा दिया हुआ रिश्ता है, ये ऐसा सोचते हैं आपके बारे में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये बताना चाह रही हूँ कि आपके लिए इनका फ्यू डेज़ में या वन वीक में इनका क्या एक्शन होगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कोई ना कोई रिकन्सलेशन चाहते हैं। अगर आप में कोई बात है, आपसे बातचीत नहीं हो रही या आपसे मनमुटाव जारी है या कोई बात पे आपसे अनबन हुई है, तो ये डेफिनेटली रिकन्सलेशन करेंगे आपसे। कोई मतलब इनको रियलाइज़ होता है कि आप इनकी ज़िंदगी में नहीं होगे तो ये हंसना ही भूल जाएंगे। कहीं ना कहीं इन्होंने बहुत सी चीज़ें नई सीखी हैं आपके लिए, ठीक है। ज़िंदगी में ये एक्सपीरियंस बहुत है, मतलब इनकी जो एनर्जी आई है एम्परर की आई है, ठीक है। कोई एरीज हो सकता है, लेकिन मैंने साइन मैंने बहुत सारे बताए, ठीक है? कोई दिक्कत नहीं है अगर आपका साइन नहीं भी आए तो। यहाँ पे देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो भी एनर्जी में है, ये बहुत पावरफुल एनर्जी है। जो भी इंसान है जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, काफ़ी पावरफुल है, इंडिपेंडेंट है, लेकिन ये जब आपकी बारी आती है तो डेफिनेटली आपसे मतलब इन्होंने इस उम्र में भी कई बातें सीखी है जो कि कभी इन्होंने इमेजिन नहीं किया था कि कोई मुझे भी सिखा सकता है, ठीक है? इस तरह की एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। और यहाँ पे देखिए आपके साथ ये विक्ट्री चाहते हैं तो कोई ना कोई एक्शन मुझे यहाँ पे दिख रहा है। विक्ट्री का मतलब एक ही मतलब नहीं है कि आपके साथ जीतना, बल्कि आपके रिलेशनशिप में कोई ना कोई एक्शन इनका ज़रूर होगा, ठीक है? आपके लिए, आपके बारे में, आपको आपको लेकर कोई ना कोई इनका एक्शन मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, ठीक है? तो एक्शन में मुझे यही लग रहा है कि ये आपके कनेक्शन को एक बहुत डिवाइन कनेक्शन या भगवान की देन मानेंगे और डेफिनेटली इसको वर्कआउट करने के लिए निरंतर प्रयास करते रहेंगे। तो इनका एक्शन मुझे यहाँ पे लग रहा है। third party को लेकर एक्शन मुझे ये लग रहा है कि इन दिनों बहुत से बातों को लेकर बहुत ज़्यादा बोरिंग फील करेंगे, ठीक है? इनके साथ रहना, इनके साथ साथ इनकी बातों को सहन करना, इनके लिए third party को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन में रहेंगे और ऐसा भी लगेगा कि कहीं ना कहीं ये जो टूटा हुआ दिल है ना, इसको सिर्फ कोई हील नहीं कर सकता, ठीक है? ये जो ये जो स्थिति है इनकी third party को लेकर, ये ऐसे ही चलेगी, इन्होंने ये सोच रखा है, ठीक है? तो कहीं ना कहीं इनके मनमुटाव के बीच कहीं ना कहीं छोटा मोटा झगड़ा या कोई बात विवाद या फिर ये तू तू मैं मैं वाली सिचुएशन भी आ सकती है, ठीक है? पाँच छः दिन में क्या होने वाला है, तो डेफिनेटली third party के साथ कोई नहीं आर्ग्यूमेंट हो सकती है, ठीक है? ये बहुत बड़ा झगड़ा नहीं मैं नहीं देख पा रही हूँ, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि कोई ना कोई जैसे कहते हैं नहीं ताना खसी हो सकती है इनके बीच और डेफिनेटली ये फिर से इनके पास जाएंगे एक नई शुरुआत करने के लिए, लेकिन वहाँ पे क्या मिलेगा इनको, रिजेक्शन, ठीक है? रिजेक्शन से मतलब ये है कि इनकी बातों को तो सुनते हैं, लेकिन कोई शकी मिजाज के चलते ये डेफिनेटली इनको इग्नोर करना शुरू कर देते हैं, ठीक है? तो इनकी बातें वर्कआउट नहीं होती और इस ऐसी सिचुएशन में थोड़ी सी आर्ग्यूमेंट इनके साथ हो जाती है, ठीक है? ये बहुत ज़्यादा लड़ाकू या बहुत ज़्यादा तू तू मैं मैं करने वाले लोगों में से नहीं है, ये सिर्फ कुछ बातें कहते हैं वो भी तर्कसंगत, ठीक है? तो आपके जो इंसान है बहुत ज़्यादा अथॉरिटिव या बहुत अच्छी पोस्ट में है और ये वाद विवाद करना, तू तू मैं मैं करना इनकी उसमें नहीं है डिक्शनरी में, ठीक है? ये आपको भी बहुत कम बोलते होंगे और वहाँ भी जब कहना होता है सिर्फ वही बातें कहते हैं, ठीक है? तो ऐसी सिचुएशन में ये बहुत एडजस्ट करके चलते हैं third party के साथ और डेफिनेटली सेवन डेज़ में क्या होने वाला है, कहीं ना कहीं इनका एक बार फिर से कहीं ना कहीं दिल दुखेगा किसी नई नई शुरुआत को लेकर, ठीक है? कोई ना कोई बात लेकर ये कोई ना कोई आर्ग्यूमेंट झेलेंगे उनके साथ, ठीक है? इस तरह से मुझे माहौल लग रहा है। ओवरऑल ऐसी मैंने एनर्जी देखी है। अगर आपको रीडिंग थोड़ी भी मैच की है तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। Subscribe करना मत भूलिए, क्योंकि मेरे चैनल में बहुत सारे लोग देखते हैं पर subscribe नहीं करते। मेरी रिक्वेस्ट है कि जब मैं आपके लिए बहुत सारी मेहनत करके रीडिंग्स बनाती हूँ तो आप भी subscribe कीजिएगा, ठीक है? तो दिल करे तो। और इसके साथ ही आम, मैं थोड़ी सी जानकारी और देना चाहती हूँ आपको, प्लीज़ ज़रूर सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पर्सनली रीडिंग्स को लेकर नहीं है, ठीक है? मैं इंस्टाग्राम पे आम, हाल ही में आई हूँ, तो डेफिनेटली अगर आ, आपका भी दिल किसी के लिए धड़कता है तो प्लीज़ इंस्टा मेरा फॉलो कीजिएगा। <laughs> इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मैं आज दे दूँगी आपको वीडियो में, ठीक है। तो मैं बहुत रिसेंट जुड़ी हूँ वहाँ पे, ठीक है। तो मेरी वीडियोस वहाँ पे देखिए, फॉलो कीजिएगा मुझे, ठीक है। और डेफिनेटली कहीं आपका किसी के और के लिए दिल धड़कता है तो बिल्कुल आपको इंस्टा देखना चाहिए, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। आपको कुछ भी पसंद आया लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मेरा वेट कीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलती हूँ गाइस। Okay, bye bye.